मेरा नाम मुहम्मद याकूब खान है मेरे रहने वाला एकार्शी का उपर मुहला मेरा पता है एकार्शी में और मेरी आवाज चलेगी कि आज से 15-20 दिन पेले एक महीने किसम्ति हो गया करीब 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 मेरी आवाज चलेगी कि डाक्टरों मेने सब रुकर देखाया नाकपूरी दर्व जाके लेकिन मुझे कहीं से भायदा नहीं बिला फिर मेरों को यहां से अके अधर्रस मिला नावेत खान नावेत नावेत लाहमत करके मेरों मार्गड मेरे रहते हैं मोपाल में इनका हस्पटे अधरिया नावाज बेले बिलागों तो मेरे पंदरादे में आवाज आ गई यहां अधरेपी होती है वड़ी आवद फिरेपी करियों तो मेरी पंदरादे में पूरी आवाज डो जाई बहुत अच्छा लगा इलाज करा कि हम से श्चेटमेंट बहुत सब्सक्राइब होता मेरी मेरी बहुत परिशान था वड़े डॉक्टर को दिखाने के बाद पता चला कि इनके प्रोस्टेट बढ़ गया है और जिसकी वज़े से युरिन टीव ब्लॉक हो गई है जिसकी वज़े से डॉक्टर ने इमीजियेट ऑबरेशन करने की हमको सला दी थी और कहा था कि दो उमर को देखते हुए चूंकि दादा 88-85 प्लस हैं इनकी उमर को देखते हुए हमने ऑपरेशन को थोड़ा सा डिले किया और देखा कि कोई ऐसा डॉक्टर हमें मिल जाए जो विदाउट ऑपरेशन इनका इलाज कर सकी किसी ने हमें बताया कि घुपाल में निरोग धाम में डॉक्टर नवेद हैं जो इंस्टेंट उसी वक्त इलाज क्लिनिक पर ही फाइदा पहुचाते हैं उनके पास जो भी इलाज के लिए जाता है उसको क्लिनिक के उपर ही फाइदा नजर आने लगता है क्लिनिक के उपर ही उसको अपनी बीमारी से छुटकारा नजर आने लग और मेरी दवाई को खाते रहें दो महीने में अगर आपको कोई फायदा नजर नहीं आएगा तो आप ऑपरेशन करा लेना हमारे पास कोई और चारा नहीं था हमने दादा के दो महीने के लिए ऑपरेशन को डिले कर दिया और निरोग धाम डॉक्टर नवेद की दवाईएं ख खाना शुरू कर दी गौड की महरबानी रही कि बहुत ज्यादा उससे फायदा हुआ और दो महीने के अंदर हमने जब वापस सोनोग्राफी करवाई तो प्रॉस्टेट अपनी नॉर्मल कंडिशन में आ चुका था निरोग धाम एक यूनिक क्लीनिक है जहां पर एक साथ त अगर जरुड पड़े तो जिससे हमें बेस्ट रिजल्ट मिलते हैं हो मियोपेथी दुनिया में दूसरी सबसे ज़्यादा यूज होने वाली पैटि होमियोपेथी की सबसे अच्छी बात यह एकि अगर सही मेडिसीन और सही पोटेंसी सेलेक्ट की जाए तो बोड़ी की ए और होमियोपेथी के ऐसी पैथी है जो कि डिसीज के रूट कॉस को ही ठीक करती है कि निरोगधाम में हम तीन स्पेशल प्रोग्राम चलाते हैं पहला है रिवर्स और डायवेटीज सेकेंड नॉर्मलाइज यह थाइरेड हॉर्मोंस और थार्ड हैं इंप्रूव यह मेंटल स्पेशल पहुआ हैं इसी तरह है थाइरड हॉर्मों जो डिस्बैलेंस वजाते हैं उसमें भी हम मेडिसीन और थेरपी के थूरू थारड हॉर्मों को नॉर्मलाइज करते हैं और इंप्रूव यह मेंटल हेल्थ के लिए सबसे पहले हम काउंसलिंग करते हैं पेशिंट की उसके बाद थेरपी यूज करते हैं और जो मेडिसेंस हम यूज करते हैं वह साइकेट्रिक अलोपेथिक मेडिसेंस को होमियोपेथी में अनवर्ट के अपूटेंटाइज करके जिससे हमें बहुत अच्छे रिजल्ट निरोगदाम में आकर अपना इलाज करवाएं और बी और आकर चिसमया अलोपेथी यूजकर अलोपेथी min 5 अलोपेथी यूजकर आईविक में झाल झाल itable खाल खाई झाल कि उनिया पाल लिए टissant करते